हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel R J GYAN CLASSES में। तो आज जो है एल एच बी का जो जनरल है, जो कि जनरली एल एच बी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसका एक पीडीएफ है जिसको कि हमने हिंदी में भी डेवलप करवाया है, आपको english में भी होगा, english और Hindi also, both language are there. चलिए, तो दोनों भाषाओं में हमने इसको बनाया है और चलिए शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं, चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको जाता रहे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एक से शुरू करते हैं। What is the full form of LHB? ये तो सबको मालूम है कि एल एच बी का फुल फॉर्म होता क्या है, ठीक है। लिंक हॉफमैन बुश है, ये जर्मनी की कंपनी है जहाँ से आपको वहाँ से इसको इंडिया में डेवलप किया गया है, इंडिया में जर्मनी से मंगा के। और इसका जो फुल फॉर्म होता है लिंक हॉफमैन बुश होता है। एग्जाम के व्यू से सिर्फ आपको यही याद रखना है कि एल एच बी का फुल फॉर्म क्या है इस क्वेश्चन में, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या बोलता है, आप हिंदी भी साथ में पढ़ते रहिएगा, मैं english में ही बोलूँगा, ठीक है। हिंदी में भी है, जिनको हिंदी english नहीं आती है वो हिंदी में देख लें, और जिनको हिंदी नहीं आती है उनके लिए मैं english में क्वेश्चन पढ़ देता हूँ। दूसरा क्वेश्चन है, what is the length over body of LHB coaches. LHB का जो बॉडी, ठीक है, बॉडी का मतलब है कि जो सीबीसी कपलर्स होते हैं उसको छोड़कर जो एल एच बी कोच की बॉडी होती है उसकी लेंथ कितनी होती है वो पूछ रहा है। तो तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस एम एम होता है। एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाते हैं तो इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ चलते हैं। What is the maximum width. Width का मतलब चौड़ाई, मैक्सिमम विड्थ है जो कुछ लोग ऐसे हैं जिनको कि हिंदी बिल्कुल नहीं आती है, उसके लिए हमने क्या किया है कि इसको हिंदी में भी एक लाइन जुड़वाया है ताकि आपको हिंदी पढ़ने में परेशानी ना हो, आराम से मिल जाए। और ऑप्शन जो है, ऑप्शन तो ऐसे ही रहते हैं, हिंदी english दोनों एक समान है, ठीक है। Three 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 two one two five यही सब तो रहता है, और ये जो डिजिट होते हैं वो आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए। तो दूसरा क्वेश्चन है, इसकी चौड़ाई कितनी होती है, तो तीन हज़ार दो सौ चालीस बत्तीस सौ चालीस एम एम का एम एम इसका चौड़ाई होती है एल एच बी कोच की, ठीक है। आई सी एफ की और एल एच बी की दोनों की आपको याद होनी चाहिए, दोनों में से कोई भी पूछ सकती है। अभी हम एल एच बी का पढ़ रहे हैं तो एल एच बी की बात कर रहे हैं, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर चलते हैं। Height of compartment floor from rail level under tier condition of LHB coaches. LHB coach की जो रेल लेवल से कंपार्टमेंट फ्लोर की जो हाइट होती है तेरह सौ बीस एम एम होती है। यदि इस आपको इस तरह के क्वेश्चन पूछ देगा कि height of compartment floor from rail level, ठीक है, अ, रेल ए कंपार्टमेंट कपलर तक का पूछ देगा। कपलर अगर इसमें जोड़ दिया जाए तो इसका तेरह सौ तीन भी कहीं कहीं देखने को मिलता है, कहीं कहीं तेरह सौ दो भी होता है। तो आप उसमें घबराइएगा नहीं, वही ऑप्शन लगा दीजिएगा, ठीक है। तो दोनों प्रकार अगर इसमें कपलर लगा है तो ठीक है। तो चलिए इसका ये हो गया। ऐसे सी बी सी कपलर की तो टेन थर्टी होती है, वो तो अलग बात है, लेकिन इसमें कंपार्टमेंट फ्लोर ही, ठीक है, कंपार्टमेंट फ्लोर ही है, लेकिन इसमें कपलर अगर जुड़ा हुआ है तो उसका तेरह सौ तीन होगा या तेरह सौ दो होगा। तो चार क्वेश्चन हो गए। पांचवा क्वेश्चन देखिए, What is the maximum height of centre line of side CBC above rail level for empty vehicle. जो एम्प्टी व्हीकल होते हैं उसकी सीबीसी की हाइट मैक्सिमम अगर पूछेगी तो आप eleven zero five M M लगाएंगे, और मिनिमम अगर पूछे तो दस सौ तीस एम एम लगाएंगे, ठीक है। ये दो ही आते हैं, एक तीसरा भी होता है लेकिन दो ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। तीसरा भी आपको हम बता चुके हैं बहुत सारी वीडियोज़ में, तो आपको ये भी याद होना चाहिए कि वर्कशॉप से जब पी ओ एच होता है आई सी एफ कोचेज़ का, तो उस समय उसकी हाइट सी बी सी की कितनी होती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, What is the height higher speed potential of L H B coaches. L H B coach की जो अधिकतम गति होती है, हायर जो स्पीड पोटेंशियल होती है वो कितनी होती है, तो 160 किलोमीटर पर आवर आवर है और दो टू हंड्रेड के लिए अपग्रेडेबल है। यही आपको ऑप्शन में भी रहेगा, तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ चलते हैं। What is the wheel gauge of L H B wheel. L H B का जो व्हील है उसका गेज कितना है, तो आई सी एफ में अलग होता है और एल एच बी में अलग होता है, दोनों में कन्फ्यूजन नहीं रखिएगा। आई सी एफ में अलग होता है और एल एच बी में अलग होता है, ठीक है। तो एल एच बी का जो होता है सोलह सौ प्लस माइनस वन एम एम होता है, और आई सी एफ में कितनी होती है इसका आपको नोट्स गया हुआ है, आप उसमें से देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। कन्फ्यूजन एग्जाम में बिल्कुल नहीं रखिएगा, क्योंकि आपको ऑप्शन उसी प्रकार का दे सकता है जो कि आई सी एफ में होते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर आठ देख हो गया, क्वेश्चन नंबर नाइन चलते हैं। What is the new wheel diameter of L H B wheel. L H B wheel जो होती है उसका न्यू में डायमीटर कितना है और कंडेमनिंग कितना होता है, तो न्यू तो नौ सौ पंद्रह होती है, ठीक है, और कंडेमनिंग जो है आठ सौ पैंतालीस होती है, लेकिन कहीं कहीं आठ सौ पचपन भी देखने को मिलता है। यदि ऑप्शन में दोनों रहे तो आप इसको लगा लीजिएगा, यदि ऑप्शन में ये दोनों नहीं रहे तो यही इसका राइट आंसर होगा कंडेमनिंग में, और न्यू में तो यही होगा, ठीक है। तो नौ क्वेश्चन हो गए, दसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। What is the condemning limit of L H B wheel diameter. L H B wheel diameter का जो कंडेमनिंग लिमिट होता है, मतलब ये तो हमने अभी आपको बता ही दिया, यही इसका आंसर है। तो इलेवन देखिए, How many brake disc on one wheel set, एक व्हील सेट में जो है कितने व्हील ब्रेक डिस्क होते हैं। इस क्वेश्चन में आपको वन व्हील लिखा हुआ आ सकता है, सेट नहीं भी रहेगा तो भी आप दो ही लगाएंगे, ठीक है। तो इसका आंसर टू हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। बहुत सारे, उम, करेक्शन जो है, रेलवे डिपार्टमेंट में चलते रहते हैं, तो आप उसको घबराना नहीं है, जैसा मैं बोलता हूँ उसी प्रकार से आपको चलना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, which type of roller bearing is used in L H B coaches. L H B coaches में किस प्रकार की रोलर बेयरिंग होती है, तो उसमें सी टी आर भी होती है, कार्टिज टाइप पर रोलर बेयरिंग की यूज होती है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, what is the thickness of wheel flange in L H B coaches. L H B coach का जो व्हील फ्लेंज होता है उसका थिकनेस जो होता है twenty nine point four M M होता है, ठीक है, और twenty eight point four M M वो वैगन्स या गुड्स में होते हैं, लेकिन ये, ये कोचेस का पूछा है, कोच का पूछा है तो ये होता है, ठीक है, और एल एच बी का भी पूछा है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा twenty nine point four M M. चौदह देखिए, what is the thickness of brake disc. Brake disc का थिकनेस जो है एक सौ दस एम एम होता है, और इसका डाया अगर आपसे पूछे तो छः सौ चालीस एम एम का होता है, ठीक है। देखिए यहाँ डाया पूछ भी दिया। ये सब क्वेश्चन एग्जाम में आपको आना कॉमन बात है, बहुत सारे एग्जाम में ये आ चुके हैं, तो इन सारे क्वेश्चन को आप याद करना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, what is the diameter of axle of L H B coaches. L H B coach का जो एक्सल होता है उसका डायमीटर कितना होता है, वन सेवेंटी एम एम होता है, ठीक है। तो सोलह का भी हो गया। सत्रह देखिए, how many C T B Us are use on L H B coaches. L H B coach में कितने सी टी बी यूज प्रयोग होते हैं, तो सी टी बी यूज जो होता है, होता क्या है, हमने यहाँ लिख दिया है, कंपैक्ट टैपर रोलर बेयरिंग इसका फुल फॉर्म होता है, और ये दो होते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, what is the maximum temperature limit of Timken C T B Us. एक कंपनी का नाम है टीमकेम जो सी टी बी यू बनाती है, उसका टेम्परेचर, अब गाड़ी चलेगी तो एक्सल का टेम्परेचर भी ज़्यादा होगा, तो कितना टेम्परेचर होगा, तो कोई बात नहीं है, तो एटी डिग्री है, ठीक है। एटी डिग्री अगर है टिमकेन में सी टी बी यूज है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये हो जाएगा बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए, how many types of shock absorbers are used in L H B coaches. L H B coach में जो शॉक एब्जॉर्बर जो है वो कितने प्रकार के यूज होते हैं, how many types, ठीक है। तो शॉक एब्जॉर्बर चार प्रकार के होते हैं। टाइप्स पूछा है, कितनी संख्या पूछेगा तो आप नौ लगाइएगा बोगी में और कोच में अठारह लगाइएगा, लेकिन यहाँ टाइप पूछा है तो चार होते हैं। एक प्राइमरी वर्टिकल टेम्पर होता है जहाँ की कोच का कोच जो बोगी होती है उसका पहला चक्का और ला-, दूसरा चक्का, ठीक है, दो चक्के हो, चार चक्के होते हैं, ठीक है। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चारों जो चक्के होते हैं उन चारों चक्कों के पीछे लगा हुआ होता है ये प्राइमरी वर्टिकल डैम्पर।
सेकेंडरी वर्टिकल डैम्पर जो है बोलिस्टर के ठीक नीचे होता है और यह डैम्पर जो है वो कोच बॉडी और जो बोगी है उसको अटैच करने के लिए होता है। और लेटरल एक डैम्पर होता है जो कि लेटरल होता है, बॉलिस्टर के ऊपर होता है और कोच बॉडी के नीचे होती है। तो ये चार प्रकार के डैम्पर्स आप याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, और इस जो ये जो डैम्पर्स हैं इनका एक्सपेंडेड साइज होता है कितना है, ठीक है। तो ये सब आप भी याद कर लीजिएगा क्योंकि ये सब भी आप एग्जाम में आते रहते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, how many shock absorber are used in L H B coaches. L H B coaches में कितने शॉक एब्जॉर्बर्स यूज होते हैं? तो अठारह होते हैं। यदि आपको कोचिंग बोगी में पूछती तो नौ होते, ठीक है, याद रखिए। क्वेश्चन बीस हो गए हैं, इक्कीस पर चलते हैं। What is the name of shock absorber connected between bogie and car body. Bogie और कार बॉडी के बीच में जो कनेक्ट होता है उस शॉक एब्जॉर्बर का नाम क्या है? तो उसका नाम है यॉ डैम्पर, ठीक है, वाई ए डब्ल्यू, याद रखिएगा। सी इसका आंसर है। ट्वेंटी टू देखिए, most important condition for coupling of two coaches. दो कोचेस को कपलिंग करने का, यानी जब भी गाड़ी चलेगी तो कोचेस आपस में कपल होंगे और कपलिंग जब होगी उसका क्या कंडीशन है वो आपको देखिए, बोथ कपलिंग जो कपलर है शुड बी अलाइनमेंट होगा, एक सीध में जो है दोनों कपलर होने चाहिए, गैदरिंग रेंज में जो है कपलर्स होने चाहिए, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। ये क्वेश्चन भी, ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं, इसलिए हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सबको याद करना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए, what is the length over body of C B C of L H B coaches. L H B coaches का जो सी बी सी तक लेंथ, अभी हमने आपको बताया कार बॉडी तक के जो उसकी बॉडी होती है वहाँ तक की लेंथ, अब सी बी सी अगर जुड़ेगी तो उसका भी लेंथ दोनों साइड में बढ़ जाएगा, तो सी बी सी तक का इसका लेंथ जो है चौबीस हज़ार एम एम होता है, ठीक है, चौबीस हज़ार एम एम। रेलवे की जो भी लंबाई चौड़ाई जो माप होती है वो अधिकतर एम एम में होती है और आपको एम एम में ही क्वेश्चन पूछेगा, तो इसको आप एम एम में ही याद रखिएगा। वैसे आपको मीटर सेंटीमीटर में भी बदल सकते हैं, बदलना बहुत आसान है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखिए, what is the height over roof of L H B coaches. L H B coach की जो हाइट होती है रूफ यानी छत तक की जो नीचे से ऊंचाई होती है लेवल से, वो चार हज़ार उनचालीस एम होती है, ठीक है। तो एल एच बी का अलग होती है और आई सी एफ के अलग होते हैं, दोनों में याद कर लीजिएगा कि कितने कितने किसके होते हैं, ठीक है। आपको मटेरियल, आपके पास सारे मटेरियल्स उपलब्ध हैं जिससे कि आप दोनों को याद कर सकें। चलिए पच्चीस नंबर देखिए, approx riding index. Riding index जो है टू पॉइंट फाइव होता है एल एच बी कोचेस का, ठीक है, तो इसका हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखिए, distance, distance between inner wheel of L H B coaches. Inner wheel जो है अंदर का जो व्हील है उसके बीच की दूरी कितनी होती है एल एच बी कोचेस में, तो बारह हज़ार तीन सौ चालीस एम एम होती है, इसका हो जाएगा ए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए, distance between centre pivot. Centre pivot के बीच के डिस्टेंस जो है चौदह हज़ार नौ सौ एम एम होती है, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, Maximum permissible buffer drop under gross load condition या वाउंड कंडीशन, जो पर, जो बफर जो होता है वो ड्रॉप कितना होगा अगर लोड कंडीशन में, लोडिंग कंडीशन में ड्रॉप जो है 75 एम एम तक ड्रॉप हो सकता है, ठीक है। तो इसको भी याद रखिएगा। सभी क्वेश्चन याद रखने वाले हैं। यदि आप परीक्षा में सीरियसली तैयारी कर रहे हैं तो आपको सारे क्वेश्चन याद होने चाहिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 29 देखिए, ट्रिप मेंटेनेंस शेड्यूल, इसका मतलब डी वन शेड्यूल जो होता है कोच इज डन, क्या है ट्रिप में एवरी ट्रिप होता है। एक होता है D one, D two, D one, ठीक है, S S one, S S two, S S three, तीन तीन और तीन छः अगर शेड्यूल याद कर लेते हैं तो वहीं से क्वेश्चन आपको शेड्यूल से संबंधित आएंगे। उसमें थोड़ा थोड़ा घुमा फिरा के पूछता है, जिसके बारे में हम जिक्र करते आए हैं और आपके पास सारे मटेरियल्स भी हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो है डी वन का मतलब होता है ट्रिप शेड्यूल, जो कि एवरी ट्रिप होता है, गाड़ी कहीं भी से लोडिंग अनलोडिंग करके आएगी तो ट्रिप शेड्यूल उसको होगा, उसी को डी वन कहा जाता है। डी टू देखिए, डी टू क्या होता है, डी टू मेंटेनेंस शेड्यूल, तो D two maintenance schedule of L H B coach is done. D two maintenance होता है, मेंटेनेंस शेड्यूल जो है थर्टी डेज, ठीक है, प्लस माइनस थ्री डेज होता है, thirty days plus minus three days, thirty days plus minus three days याद रखिएगा। उसके बाद डी थ्री एक होता है, D three maintenance schedule of L H B coach is done, मतलब डी थ्री मेंटेनेंस शेड्यूल जो एल एच बी कोचेज में होती है वो one eighty days plus minus fifteen days, plus minus का मतलब पंद्रह दिन पहले या पंद्रह दिन ज़्यादा तक ये इसका मेंटेनेंस हो सकता है, ठीक है। एक सौ अस्सी डे है, उसमें से पंद्रह आप घटाइएगा तो एक सौ कितना हो जाएगा, पैंसठ, ठीक है। तो उस उतना, और नहीं तो इसमें पंद्रह और जोड़िएगा तो वन नाइन्टी फाइव इतना डेज तक के बीच में इसका जो है डी थ्री शेड्यूल होने चाहिए, तो इसका हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखिए, एस एस वन अब आ गया। एस एस वन का मतलब होता है शॉप शेड्यूल वन, ठीक है। शॉप शेड्यूल वन जो एल एच बी कोच की होती है वो डेढ़ साल या छः लाख किलोमीटर जो पहले हो जाए उसी दौरान इसकी शॉप शेड्यूल वन होती है, ठीक है। और शॉप शेड्यूल जो होता है S S two, S S two भी पूछ सकता है। एस एस टू जो है तीन साल या बारह लाख किलोमीटर जो पहले होगा उसी दौरान इसकी एस एस टू भी होगी और एस एस थ्री भी अभी नहीं दिया, एस एस थ्री जो है उसी का डबल, ठीक है, छः लाख छः छः साल या चौबीस लाख किलोमीटर, ठीक है। ठीक है, अब पूछ रहा है ऑन किलोमीटर बेसिस, किलोमीटर के आधार पर एस एस वन शेड्यूल जो है एल एच बी कोच का कब होगी, तो वो होगी छः लाख पर एस एस वन, ठीक है। एस एस टू होगी बारह लाख पर, और एस एस थ्री तो आपको हमने बताया कि छः छः साल या चौबीस लाख किलोमीटर जो पहले हो जाए। तो तीनों आप किलोमीटर के हिसाब से S S one, S S two या एस एस थ्री याद रखिएगा और D one, D two, D three याद रखिएगा, ठीक है। चलिए एक आईओएच भी होता है, हालांकि आईओएच का कुछ ऐसा नहीं है, लेकिन जो 18 महीना पर होता है आईसीएफ कोचेस में, उसी को एलएचबी में लिख दिया है कि जो IOH schedule L H, LHB का कब होता है, तो 18 महीना लिखिएगा, यानी डेढ़ साल, ठीक है, जो कि एस एस वन होता है। तो आप याद रखिएगा एलएचबी कोच का अगर आईओएच पूछे तो 18 मंथ लगाइएगा। चलिए question number 38, codal life of LHB coach. LHB coach का जो कोडल लाइफ होता है उसमें आप नन ऑफ these ही लगाएंगे, क्योंकि देखिए एलएचबी कोच का कोडल लाइफ अभी डिसाइडेड नहीं है। अगर आपको एलएचबी टाइप कोच कहीं देखने को मिल जाएगा, एलएचबी टाइप कोच मिल जाएगा, ठीक है। तो एलएचबी टाइप कोच का मतलब हो गया कि जो आईसीएफ कोचेज जो होते हैं उसकी भी जो कोडल लाइफ होती है वो 25 साल होती है, लेकिन जैसे ही वो कोच उसकी कोडल लाइफ पूरी होती है आईसीएफ कोचेज़ की, तो उसको मॉडिफाइड करके, ठीक है, उसमें एलएचबी टाइप कोच बनाया जाता है, ठीक है। तो उस कोच की जो, उम, कोडल लाइफ है वो 10 साल बढ़ जाती है और तब एलएचबी टाइप कोच की जो कोडल लाइफ है वो 35 साल हो जाती है। इसलिए एलएचबी नहीं होता है, वो एलएचबी टाइप कोच होता है और 35 साल उसकी, अ, कोडल लाइफ होती है। तो इस बात को याद रखिएगा, यहाँ डी ही आप लगाइएगा। क्वेश्चन नंबर 39 देखिए, ब्रेक पावर ऑफ एयर ब्रेक, ठीक है, brake power of air brake for Rajdhani coaches from out station. जो ब्रेक पावर जो होता है राजधानी कोचेज या कोई भी कोचेज का, तो उसका जो इन रूट होता है वो 90% होता है, ठीक है, आउट स्टेशन पर, और ओरिजिन स्टेशन पर अगर आपसे पूछे तो 100% होता है, ठीक है। तो दो क्वेश्चन इसको याद रखिएगा, ब्रेक पावर परसेंटेज जो कोचेज का होते हैं वो आउट स्टेशन पर 90% होते हैं और ओरिजिन स्टेशन पर 100% होते हैं, ठीक है। तो इसका ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 40 देखिए, length of car body of LHB coaches. देखिए ये क्वेश्चन दो बार आ गया है, 23,540 है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 41 देखिए, to protect vertical sliding between engine and power car the device is known as. जो इंजन और पावर कार के, पावर, पावर कार के बीच जो वर्टिकल स्लाइडिंग को प्रोटेक्ट करने के लिए एक डिवाइस लगाया जाता है, एक यंत्र लगाया जाता है, उस यंत्र का नाम है रेस्ट्रिक्टर, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछ चुका है, सभी क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में आ चुके हैं, लेकिन ये भी क्वेश्चन पूछ चुका है, तो इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर है 42, what is the wheel base of LHB bogie. LHB bogie का जो व्हील बेस होता है वो होता है 2560 एम एम, ठीक है, सी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 43 देखिए, yaw damper is fitted on, जो वाई डैम्पर जो होता है, यार डैम्पर जिसको बोलते हैं, वो कहाँ फिट किया जाता है, between under frame and bogie frame के बीच में फिट किया जाता है, ठीक है। अंडर फ्रेम, फ्रेम के नीचे और बोगी फ्रेम के बीच में ये फिट किया जाता है। चलिए 44 देखिए, द फायर एक्सटिंग्विशर, जो अग्निशामक यंत्र जो होते हैं एसी LHB कोचेज में प्रयोग किए जाते हैं, तो वो जो है किस प्रकार के होते हैं, ठीक है, तो वो डीसीपी होते हैं, ठीक है, ड्राई ड्राई केमिकल पाउडर होते हैं। कभी भी उसको आप यूज नहीं, ज़रूरत पड़ेगी तो ही करेंगे, ऐसे तो नहीं करेंगे, लेकिन कभी आप मौका मिले देखने का, देखिएगा उसमें एक पाउडर होता है जो कि ड्राई केमिकल पाउडर होता है, उसे आग बुझाया जाता है, ठीक है। तो इसका 44 का हो जाएगा बी। ऐसे हमने वेल्डिंग का जो वीडियो बनाया है उसमें आपको अच्छी तरह से आग के प्रकार और आग से जो जलते हैं उसके भी प्रकार, स्किन के लेयर, उससे प्रोटेक्शन, सेफ्टी, इन सब के बारे में उसमें बताया है और उसका पीडीएफ भी आपको दिया है। यदि किसी को नहीं मिला होगा तो अपना डिवीज़न रोल नंबर जो हमारे द्वारा दिया जाता है उस लिख कर मांग सकते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम के भी से वो भी इम्पोर्टेंट है। और ये पीडीएफ भी यदि किसी को चाहिए तो अपना डिवीज़न और रोल नंबर लिख के ये मांग सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 45 देखिए, fire extinguisher should be refilled. जो फायर एक्सटिंग्विशर है उसको रिफिल भी किया जाता है, क्योंकि एक बार जो ड्राई केमिकल पाउडर उसमें रहेगा वो एक्सपायर भी हो सकता है, तो एक साल पर उसको रिफिल करना है, ठीक है। 45 का हो जाएगा सी। तो इस तरह से 45 क्वेश्चन हमने LHB General में बताया है। आगे और भी आपके लिए सोचेंगे कुछ इंपॉर्टेंट है तो, ठीक है। यदि हमारा मटेरियल नोट्स कोई लेना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सअप नंबर eight one two one three nine zero nine one six पर कॉन्टेक्ट करके मटेरियल प्राप्त कर सकते हैं। और इसके लिए आपको दो हज़ार रुपये अभी का जो है 2000, पहले तो कम ही था लेकिन अब 2000 है, तो इतना पैसे आप देकर पेड करके ये मटेरियल ले सकते हैं। इसके साथ आपको प्रीवियस ईयर के जो भी क्वेश्चंस जो हमने टेस्ट सीरीज लिया है या और भी जो सेट्स हैं वो आपको उपलब्ध कराए जाएंगे। और टेस्ट सीरीज में एक रोल नंबर भी दिया जाएगा जिससे कि आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। एवरी संडे हम 9 से 10:30 का जो टाइम होता है उसमें टेस्ट सीरीज लेते हैं और 110 क्वेश्चन कर लेते हैं और उसका रिजल्ट भी निकालते हैं, उसका रैंकिंग भी निकालते हैं, जैसा कि आप हमारे चैनल पर देखते भी होंगे। तो वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।